Hello everyone, I am Sonal Tanwar, your educator. Welcome back to my channel The Hindu Analysis Classes. तो कैसे हैं आप सब लोग और कैसी चल रही है आपकी स्टडीज़? I hope आप दिन का जो भी टारगेट सेट करते हैं आप उसको अचीव कर पा रहे होंगे, और अगर नहीं कर पा रहे हैं तो एक मिनट रुकिए और देखिए कहाँ पर आप लैग कर रहे हैं, कौन सी ऐसी चीज़ है जो आपको आपके टारगेट से डिस्ट्रैक्ट कर रही है। अगर आप खुद को एनालाइज करेंगे और खुद का पूरा शेड्यूल एक बार देखेंगे कि आपने कहाँ कहाँ पर प्रोग्रेस की है और क्या आपकी कमी रह गई है, तो आपका जो टारगेट है वो आप इजीली अपना टारगेट अचीव कर सकेंगे। अगर आपसे आपका शेड्यूल इस तरीके से नहीं बनता है कि मुझे पूरा दिन, अ, में क्या-क्या करना है, तो आप दो-दो घंटे का या एक-एक घंटे का टारगेट सेट कीजिए। 2 घंटे का टारगेट सेट कीजिए कि इन 2 घंटों में मुझे क्या करना है और वो फिर उसको अचीव कीजिए। फिर आधा घंटा ब्रेक लेके फिर 2 घंटे का टारगेट सेट कीजिए। ऐसे करके आप देखेंगे कि धीरे-धीरे आपकी प्रोग्रेस होने लगेगी, क्योंकि इस एग्ज़ाम में कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है और कंसिस्टेंसी एक बहुत ही बोरिंग प्रोसेस भी है। तो बोरियत ना हो इसलिए आप अपना छोटा-छोटा टारगेट सेट कीजिए। इससे क्या होगा, जब आप उस टारगेट को अचीव करेंगे तो आपको एक सेटिस्फैक्शन होगी कि आपका जो टाइम है वो कहीं पर यूटिलाइज हुआ है। तो इससे आपको आपके जो नेगेटिव थॉट्स हैं वो आपके ऊपर हावी नहीं होंगे और एक तरह से जो आपका कंसंट्रेशन लेवल है वो भी मेंटेन रहेगा कि आपने जो भी काम किया है आप उसमें सेटिस्फाइड हुए हैं। तो आप ये काम कर सकते हैं अगर आपका शेड्यूल आप पूरे दिन का नहीं बना पाते हैं तो छोटा-छोटा शेड्यूल बनाइए और फिर उसको अचीव कीजिए। तो ऐसे धीरे-धीरे करके आप you will grow. बाकी आप मेरी क्लास की सारी pdf आपको मेरे telegram चैनल पर मिल जाती हैं। आप मेरा telegram चैनल ज्वाइन कर लें, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप मेरे साथ कनेक्ट रह सकते हैं मेरे Facebook पेज या फिर Instagram पेज पर भी, उनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। कोई भी प्रॉब्लम है किसी भी चीज़ से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उनको आंसर ज़रूर दूंगी। तो चलिए अब करते हैं स्टार्ट अपनी आज की क्लास। तो हमारा पहला आर्टिकल है centre limits duration of online school sessions. Context ये है कि अभी ministry of human resource development ने कुछ गाइडलाइंस रिलीज़ की है डिजिटल एजुकेशन के ऊपर और इनका नाम इन्होंने प्रज्ञाता रखा है। अब ये जो गाइडलाइंस है ये प्रिपेयर की गई है एनसीईआरटी यानी कि national council of educational research and training के द्वारा। प्रिपेयर इन गाइडलाइंस को प्रिपेयर तो एनसीईआरटी के द्वारा किया गया है, लेकिन इनको release ministry of human resource development ने की है। और ये जो गाइडलाइंस हैं ये किससे रिलेटेड है? ये डिजिटल एजुकेशन से रिलेटेड है और इनका नाम रखा गया है प्रज्ञाता। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने हैं। आपके प्रीलिम्स में ऐसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि जो प्रज्ञाता है रिसेंटली वो न्यूज़ में था और वो किस चीज़ से रिलेटेड था, तो ये डिजिटल एजुकेशन से रिलेटेड है। रिलीज़ किया गया है एचआरडी के द्वारा और प्रिपेयर किया गया है एनसीईआरटी के द्वारा।
अब ये जो गाइडलाइंस हैं ये ऑनलाइन डिजिटल लर्निंग के एट स्टेप्स को दर्शाते हैं और ये जो एट स्टेप्स हैं वो प्रज्ञात की फुल फॉर्म भी हैं। आप देखिए प्रज्ञात की फुल फॉर्म यहाँ पर एट स्टेप्स में डिफाइन की गई है। Plan, review, arrange, guide, yak, yak means talk, assign, track, appreciate. तो ये प्रज्ञात की फुल फॉर्म भी है। और ये जो गाइडलाइंस हैं ये सिर्फ एडवाइसरी हैं, यानी कि सेंटर ने ये बना दिए हैं स्टेट को एडवाइस करने के लिए कि इस बेसिस पे आपको अपना जो डिजिटल लर्निंग है उनको चलाना है। ऐसा नहीं है कि सेंटर ने ये रिलीज़ कर दी हैं और स्टेट्स के ऊपर ये बाइंडिंग है, मतलब स्टेट्स को ये माननी ही माननी पड़ेंगी, ऐसा नहीं है। ये सिर्फ एडवाइसरी नेचर की हैं, स्टेट्स अपने अकॉर्डिंग इनको फॉर्मुलेट कर सकते हैं और जो भी उनके नीड्स हैं और जो भी उनके प्रोसेस हैं उनके अकॉर्डिंग कि उनके जो एरिया है, लोकल एरिया है, उसमें किस तरह की एजुकेशन की रिक्वायरमेंट है, तो उस हिसाब से जो स्टेट है वो अपने हिसाब से इन गाइडलाइंस को फॉर्मुलेट कर सकते हैं। अब इन गाइडलाइंस में क्या-क्या एडवाइस दी गई है सेंटर के द्वारा, तो सबसे पहला है नीड फॉर सर्वे, यानी कि जो, जो भी स्कूल्स हैं उनको सबसे पहले सर्वे कराना होगा कि जो डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर है वो कितना अवेलेबल है स्टूडेंट और टीचर्स के बीच में। ऐसा नहीं कि स्टूडेंट्स के पास कोई भी गैजेट है, टीचर्स के पास है नहीं, तो कैसे चलेगा, कैसे वो जो ऑनलाइन एजुकेशन है उसको चला पाएंगे। सबसे पहले तो आप सर्वे कीजिए, हर स्टेट के स्कूल्स को ये एडवाइस दी गई है कि सबसे पहले आप सर्वे कीजिए, ये देखिए कि टीचर के पास प्रॉपर रिसोर्सेज अवेलेबल हैं या और स्टूडेंट्स के पास भी वो प्रॉपर जो रिसोर्सेज हैं वो अवेलेबल है या नहीं, ताकि two way communication easily occur हो पाए। और अगर किसी भी स्कूल को ये पता चलता है कि जो बच्चे हैं उनके पास नहीं है, कोई भी मीडियम नहीं है ऑनलाइन एजुकेशन एक्सेस करने का, तो सबसे पहले उन बच्चों को वो डिजिटल कोई भी जिसके थ्रू आप पढ़ा रहे हैं वो चीज़ एक्सेस करवाई जाए। अब जो सेकंड पॉइंट है वो है ड्यूरेशन। सेंट्रल गवर्नमेंट ने फिक्स कर दिया है कि कौन से क्लास तक के बच्चों को कितना घंटे आपको पढ़ाना होगा, क्योंकि काफ़ी सारे स्कूल ऐसे थे जो अपने सिलेबस कवर करने के चक्कर में बच्चों को काफ़ी काफ़ी घंटे तक पढ़ाए जा रहे थे। तो अब ऐसा नहीं होगा, हर स्कूल के ऊपर एक रेगुलेशन है कि आपको कितना घंटे एटलीस्ट पढ़ाना है, इससे ज़्यादा आपको एक्सीड नहीं होगा। ये एक तरह की बेसलाइन प्रोवाइड कर दी है, क्योंकि ये जो एडवाइजरी गाइडलाइंस है ना, ये हर स्टेट के लिए एक तरह की बेसलाइन है कि आपको इतना मेंटेन करके चलना है, ये सब मेंटेन करके चलना है। बाकी आप अपनी स्टेट के हिसाब से उसमें चेंजेस कर सकते हैं। तो हम देख लेते हैं क्या-क्या ड्यूरेशन है। तो जो प्री स्कूल के बच्चे हैं और जो केजी और नर्सरी के बच्चे हैं उनके लिए सिर्फ तीस मिनट की क्लास ही देनी होगी पूरे दिन में, और ये तीस मिनट में भी जो उनके पेरेंट्स हैं वो उनके पास में बैठे होने चाहिए, मतलब पेरेंट्स की गाइडेंस के साथ में ये तीस मिनट का लेक्चर उनको प्रोवाइड किया जाएगा। अब जब क्लास वन से लेके एट तक के जो बच्चे हैं उनको पूरे दिन में मैक्सिमम डेढ़ घंटों की क्लास मिल सकेगी, और जो क्लास नाइन्थ से लेके ट्वेल्थ तक के बच्चे हैं उनको मैक्सिमम तीन घंटे की क्लास दी जाएगी।
आप यहाँ पर चार्ट में भी देख सकते हैं, ये सारे जो पॉइंट्स हैं ये सारी गाइडलाइंस सेंट्रल गवर्नमेंट ने प्रोवाइड की है। जो स्क्रीन टाइम है, मतलब लैपटॉप पे, फ़ोन पे देख लेक्चर्स देखने का जो घंटा है, टाइम है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट ने अब डिफाइन कर दिया है, रेस्ट्रिक्ट कर दिया है कि इतना टाइम आप मेंटेन करके चलिए, इससे ज़्यादा एक्सीड नहीं करना है। तो यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट में लिखा है प्राइमरी, प्री प्राइमरी स्टूडेंट जो है वो उनको लिए तीस मिनट से ज़्यादा क्लासेस नहीं होनी चाहिए। जो फर्स्ट एंड एट्थ से लेके जो भी स्टूडेंट है उनको दो सेशंस मिलने चाहिए, यानी कि दो लेक्चर आप दे सकते हैं तीस से लेके पैंतालीस मिनट तक के। जो नाइन्थ से लेके ट्वेल्थ क्लास तक के बच्चे हैं उनको फोर सेशंस यानी कि चार क्लास आप दे सकते हैं पर डे, तीस से लेके पैंतालीस मिनट तक। इससे ज़्यादा आपको एक्सीड नहीं करना है। और जितने भी टीचर्स हैं उनके लिए ये रिकमेंड किया गया है कि जो भी एकेडमिक ईयर है, कैलेंडर है एन सी ई आर टी का, आप इस वेबसाइट पे जाके उसको चेक करें। और ये स्कूल की टीचर्स की ये ज़िम्मेदारी है कि वो एक इंस्टेंट मैसेजिंग ग्रुप बनाएं, किसी भी तरह का ग्रुप बनाएं या फिर ईमेल ग्रुप बनाएं, जिससे कि जो भी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशंस और रिसोर्सेज हैं वो उस ग्रुप पे टीचर्स जो हैं बच्चों तक सेंड कर सकें। और टीचर्स को ये भी इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि वो बच्चों को अवेयर कराएं जितने भी साइबर बुलिंग होते हैं, यानी कि ऑनलाइन जो भी क्राइम्स होते हैं उनसे वो अवेयर कराएं। तो ये सारी जो गाइडलाइंस हैं ये सेंट्रल गवर्नमेंट ने दी है। और उन्होंने ये भी बोला है कि हर सेशंस के बीच में, मतलब अब हम बात कर लेते हैं एन सी ई आर टी के बारे में। आपने देखा होगा कि आपकी जो गवर्नमेंट की बुक्स होती हैं जो स्कूल में यूज़ होती हैं वो आपको सारी एन सी ई आर टी की देखने को मिलती हैं। तो एन सी ई आर टी जिसकी full form National Council of Educational Research and Training है, ये एक तरह की ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है, यानी कि ना तो इसका जिक्र कॉन्स्टिट्यूशन में है, ना ही इसको किसी लॉ या बिल को पास करके बनाया गया है। ये सिर्फ गवर्नमेंट के द्वारा ऐसे ही बनाई बना दी गई है। लिटरेसी और साइंटिफिक और चैरिटेबल सोसाइटी के अंडर ये ऐसे ही बना दी गई है ताकि हमारे जो कंट्री है उसमें एजुकेशन और लिटरेसी को और भी एनहेंस किया जा सके। और इसको बनाया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, इस्टेब्लिश किया गया था 1961 में। और जिस एक्ट के द्वारा इसको बनाया गया तो उस एक्ट का नाम है सोसाइटीज़ रेगुलेशन एक्ट 1860s। इसका मेन एम क्या है कि स्कूल एजुकेशन सिस्टम में रिफॉर्म लेके आना, यानी कि कुछ बदलाव लेके आने, ट्रेनिंग प्रोवाइड करना, पॉलिसी का फॉर्मुलेट करना, एजुकेशन के लिए पॉलिसीज़ बनाना, उनको सर्कुलेट करना, डेवलपमेंट, लिटरेसी में डेवलपमेंट का काम करना। तो ये सारे मतलब बेसिक जो भी चीज़ नेसेसरी है एक एजुकेशन के लिए वो सारी चीज़ जो है वो एन सी ई आर टी करता है। अब इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है।
तो ये हमने बात की कुछ गाइडलाइंस के बारे में जो कि ministry of human resource development ने रिलीज़ की है और हमने पढ़ा क्या है एनसीईआरटी। तो अब देखते हैं अपना नेक्स्ट आर्टिकल। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है more Spike missiles to be order. अब कंटेक्स्ट ये है कि इंडियन आर्मी ने सेकेंड टाइम ये, अ, रिपीट ऑर्डर किया है कि हमको स्पाइक एलआर, जो कि long range, LR means long range anti tank guided missile है जो कि हमें इसराइल से मंगानी है, तो उसको ये सेकंड टाइम इन्होंने ऑर्डर किया है, रिपीट ऑर्डर किया है कि हमें इमरजेंसी प्रोक्योरमेंट के तहत ये मिसाइल हमें अभी चाहिए, क्योंकि अभी आपको देखने को मिल रहा होगा कि इंडिया और चाइना के बीच में एलएसी को लेकर काफ़ी नोकझोंक, बहुत ज़्यादा नोकझोंक हो रही है। तो इसलिए इंडियन आर्मी ने इसराइल को बोला है कि हमको ये Spike LR anti tank guided missile provide कर दीजिए। तो हम देख लेते हैं कि और भी क्या-क्या प्रोक्योरमेंट्स हैं जो इंडिया ने इसराइल से कर रखे हैं। प्रोक्योरमेंट मीन्स, अ, किसी भी चीज़ को ख़रीदना। तो ऐसी कौन-कौन सी मिसाइल्स हैं, क्या-क्या लॉन्चर्स हैं जो इजरे-, इंडिया ने इसराइल से पहले भी खरीद रखे हैं। आपको याद होगा कि last year Balakot air strike हुआ था, तो उस बालाकोट एयर स्ट्राइक में इंडियन आर्मी ने इसराइल से 12 लॉन्चर्स खरीदे थे और अप्रॉक्स 250 मिसाइल्स खरीदी थी, जो कि न्यू इमरजेंसी फाइनेंशियल पावर्स के अंडर खरीदी थी डिफेंस मिनिस्ट्री ने। अब ये न्यू इमरजेंसी फाइनेंशियल पावर क्या है? इस इमरजेंसी फाइनेंशियल पावर के तहत जो आर्म्ड फोर्सेस हैं वो फ्री हैं कि वो 300 करोड़ तक की जो अपनी भी प्रोक्योरमेंट है वो उसको एक्विप कर सकती हैं, यानी कि 300 करोड़ तक के वो आर्म्स खरीद सकती हैं, किस जो भी उनकी प्रायोरिटी बेस होगा। ये नहीं कि कुछ भी खरीद के बैठ गई, ऐसा नहीं, जो भी प्रायोरिटी बेस है जिसकी उनको नीड है बहुत ज़्यादा, तो वो चीज़ वो खरीद सकती हैं अपनी आर्मी के लिए। और ये जो, अ, टर्म दिया गया है कि कि, क्या इसका टेन्योर रहने वाला है, तो जो भी प्रोक्योरमेंट का प्रोसेस होगा वो 3 महीने के अंदर कंप्लीट करना होगा, जिस भी कंट्री से मंगाया जा रहा है। मान लीजिए इसराइल से मंगाया जा रहा है तो इसराइल को 3 महीने के अंदर अंदर वो चीज़ सप्लाई करनी होगी उस कंट्री को, अगर वो इमरजेंसी फाइनेंशियल पावर के तहत अपना सामान खरीद रहा है। लेकिन इसको बाद में एक्सटेंड कर दिया गया और इसको 6 महीने कर दिया गया, यानी कि जो पहले 3 महीने रखा गया था कि इसराइल को 3 महीने के अंदर सप्लाई करना है, तो वो बढ़ाकर अब 6 महीने कर दिया गया। तो ये हमने जाना इमरजेंसी फाइनेंशियल पावर के बारे में। अब हम देख लेते हैं स्पाइक एलआर के बारे में। Spike LR, LR means long range missile. तो ये एक तरह की fourth generation anti tank missile है जो कि डेवलप और मैन्युफैक्चर की गई थी Rafael advance defence system Israel के द्वारा। ये वो रफेल नहीं है जो हम, अ, फ्रांस से खरीदने जा रहे हैं, ये इसराइल की ही एक कंपनी है जो कि ये, अ, स्पाइक एलआर बनाती है। और ये एक तरह का portable anti armour weapon system है और इसकी जो रेंज है वो रहने वाली है 400 किलोमीटर से भी ज़्यादा।
ये एक तरह का फायर एंड फॉरगेट मोड पर चलता है, यानी कि आपको टारगेट सेट करना है और फायर करना है और आपको भूल जाना है कि आर का आपका टारगेट कहाँ पर है। ये अपने आप ही उस टारगेट को ढूंढकर हिट कर देगा। और ये जो मिसाइल है वो ज़्यादातर इन्फेंट्री सोल्जर्स के द्वारा यूज़ की जाती हैं। इन्फेंट्री सोल्जर्स यानी कि पैदल सैनिक, जो ऐसे सैनिक जो कि पैदल अपना ज़्यादा काम करते हैं। स्पेशल रैपिड रिएक्शन फोर्सेस के द्वारा, ग्राउंड फोर्सेस के द्वारा और हेलीकॉप्टर एयर क्रू के द्वारा भी ये मिसाइल यूज़ की जा सकती है। तो ये हमने जाना स्पाइक एलआर के बारे में। आप यहाँ पर इसकी पिक्चर भी देख सकते हैं। ये इस तरह की एक मिसाइल होती है, फायर एंड फॉरगेट मोड पे ये काम करती है और इसकी जो रेंज है वो चार किलोमीटर से भी ज़्यादा तक की देखने को मिलती है। इसको मेनली इन्फेंट्री सोल्जर्स यूज़ करते हैं और ये इसराइल के द्वारा डेवलप की गई है। राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम जो कि इसराइल की कंपनी है उसके द्वारा ये डेवलप और मॉडिफाई की गई है, मैन्युफैक्चर की गई है। तो ये हमने बात की इंडियन आर्मी के प्रोक्योरमेंट से रिलेटेड कुछ बातें। आज का लेक्चर हमारा यहीं एंड होता है। अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में। आई होप आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर आपको मेरे वीडियो से बेनिफिट हो रहा है तो दूसरे स्टूडेंट तक भी मेरा चैनल शेयर कर दें ताकि उनको भी बेनिफिट हो सके। और ना केवल स्टूडेंट्स बल्कि वो लोग जो कि करंट की न्यूज़ से अवेयर रहना चाहते हैं वो लोग भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much, have a nice day.